हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रात की बची हुई दाल और आटे से बनाया हुआ नाश्ता। कई बार दाल हमारी रात को बच जाती है तो प्लीज़ आप इसे ना फेंकें और आटे से मिलकर आप ऐसा नाश्ता बनाएँ जिसे घर के बड़े से बड़े और छोटे बच्चे सभी मिलकर खाएँ। देखिए, आप इसे देख सकते हैं, ये सच में कितने टेस्टी बने हैं और इनका स्वाद ही बहुत ही अच्छा है। आप इन्हें अचार या चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की रेसिपी। Jyotsna kitchen में आपका स्वागत है। रेसिपी पसंद आने पर प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और bell icon दबाना बिल्कुल ना भूलें। मैंने लिए हैं दो कटोरी गेहूँ का आटा, रात की बची हुई डेढ़ कटोरी दाल, कड़ी पत्ता और थोड़ा सा हींग, सूखी मेथी, एक कटी हुई प्याज। बाउल लेंगे, उसमें दो कटोरी गेहूँ का आटा डालेंगे। ये देखिए, फिर उसमें सूखी मेथी डालेंगे, हींग और कड़ी पत्ता, और ये एक कटोरी दाल हम इसमें डालेंगे। एक कटी हुई प्याज डालेंगे, एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच अजवाइन। अब इन सभी मसालों को आटे के साथ हम अच्छे से मिलाएँगे। धीरे धीरे करके हमें इन सभी मसालों को आटे और दाल के साथ मिक्स करना है। आप देख सकते हैं, इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी ना करें। अपने हल्के हाथों से आप इन सभी मसालों को मिलाइए। ये देखिए इस तरीके से। जब ये सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँगे तब हम इसमें आधा कटोरी दाल और डालेंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है क्योंकि दाल के अंदर खुद का अपना पानी होता है। और हल्के हाथों से आपको आटे को गूंदना है। ये देखिए मैंने आटा गूंद लिया है। अगर आपको बोल में आटा गूंदने में दिक्कत हो तो आप बड़ी परात का यूज़ भी कर सकते हैं। धीरे धीरे करके आपको उस आटे को गूंदना है। चलिए अब हम पराठे बनाने शुरू करते हैं। देखिए हमारा आटा गूंद चुका है। अब मैंने एक बड़ी सी लोई ली है पराठा बनाने के लिए। आप देख सकते हैं थोड़ा सा सूखा आटा लिया है मैंने। और अब इस लोई को धीरे धीरे करके हम बेलेंगे।
थोड़ा सा घी लेंगे और चम्मच की हेल्प से इस घी को आप आटे पर स्प्रेड कर देंगे। देखिए इस तरीके से आपको ऐसे परतें बनानी है। हल्के हाथों से इस ट्रायंगल शेप के परांठे को आप आकार देंगे। आप देख सकते हैं कि मैंने परांठे को किस तरह से बेला है। चलिए अब इसे हम सेकने की तैयारी करते हैं। चलिए तवा गर्म हो चुका है। अब इस तवे के ऊपर मैं ये परांठा डाल दूँगी। इस दाल के परांठे को सीखने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसीलिए धीरे धीरे करके इस परांठे को हमें सेकना है। जब दोनों तरफ से ये परांठा सिक जाए तब हम इसके ऊपर घी लगाएंगे और गोल्डन ब्राउन कलर होने तक इसे सेकेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे परांठा अच्छे से सिक चुका है। चलिए अब मैं आपको दूसरा परांठा भी बनाना सिखा देती हूँ। जितना मैंने मेज़रमेंट लिया है उससे आप सात से आठ परांठे आराम से बना सकते हैं। बाकी के परांठे भी आपको इसी तरीके से बनाने हैं। धीरे धीरे करके आप इनसे सारे परांठे बना लीजिए। ये आप देख सकते हैं। इन दाल से बने हुए परांठों का टेस्ट सच में बहुत ही अच्छा होता है। आप जो भी रेगुलर परांठे खाते हैं, जैसे कि आलू के, पनीर के या प्याज के, उन सभी परांठों से इन परांठों का स्वाद बहुत ही डिफरेंट है। आप इन्हें घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप देख सकते हैं ये परांठे कितने कुरकुरे बने हैं। आप इन्हें ग्रीन चटनी, अचार या लहसुन की चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Jyotsna kitchen में आपका स्वागत है। Thanks for watching.